यह प्रार्थना है कि अब कोरोना को हमें किसी भी किमत पर नए एक शेत्रों में फैलने नहीं देना है स्थानिय स्थार पर अब एक भी मरीज बढ़ता है तो यह हमारे लिए चिंता का विशे होना चाहिए कहीं पर भी कोरोना से एक भी मरीज की दुखत मृत्य होती है तो हमारी चिंता और बढ़नी चाहिए और इसलिए हमें होर्ट स्पोर्ट को इंगित करके पहले से भी जादा बहुत जादा सतकता बरतनी ही होगी जिन स्थानों के होर्ट स्पोर्ट में बदलने की आशंका है उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी कठोर कदम उठाने होगे नए होस्पोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा नए संकट पैदा करेगा इसलिए अगले एक सप्ता हमें को कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और ज्यादा बढ़ाई जाएगी बीस एप्रिल तक हर कस्बे हर थाने हर जिले हर राज को बड़ी बारी किसे परखा जाएगा वहां लॉकडाउन का कितना पालन हो रहा है उस खेत्र ने करोना से खुद को कितना बचाया है इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा जो खेत्र इस अगनी परिक्षा में सफल होंगे जो अपने हां होट स्पोर्ट नहीं बढ़ने देंगे और जिनके होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी वहां पर बीस अप्रिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुटचाट दी जा सकती है लेकिन याद रखे ये अनुमती सवशर्ट होगी बहार निकलने के नियम बहुत सक्त होंगे लॉकडाउन के नियम अगर तूरते हैं और करोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है तो सारी अनुमती तुरंत वापिस ले ली जाएगी और इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी है और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है मेरे देश्वास्यों कल इस बारे में सरकार की तरफ से एक विस्तृत गाइडलाइन जारी की जाएगी 27 अप्रिल से चीनित छेत्रों में इस सिमीत छूट का प्रावधान हमारे गरीब भाई बहनों की आजिविका को धान में रखते हुए किया गया है जो रोज कमाते हैं रोज की कमाई से अपनी जरूरते पूरी करते हैं वही मेरा एक ब्रहत परिवार है मेरी सर्वोच्च प्राथिक्ताओं में एक इनके जीवन में आई मुश्किल को कम करना है प्रदान मंत्री गरीद पल्याण योजना के माध्यम से सरकार ने उनकी मदद करने का हर संभव प्रयास किया है अम नई गैडलाइन्स बनाते समय भी उनके हीतों का पूरा ध्यान रखा गया है देश और दुनिया से जुड़ी सबी प्रमुक खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जोड़ दमाए साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले